लोकसभा चुनाव के नतीजों के बाद अब सरकार गठन की तैयारी चल रही है। एनडीए घटक दलों ने शुक्रवार को बैठक कर नरेंद्र मोदी को फिर से संसदीय दल का नेता चुन लिया है। पीएम मोदी से मिली जानकारी के अनुसार 9 जून को नई सरकार का शपथ ग्रहण होगा। इधर शपथ ग्रहण के बीच लोग अपने अपने क्षेत्र और राज्य में चुनाव जीतने वालों नेताओं के बारे में जानने को उत्सुक हैं। खासकर लोगों की दिलचस्पी सांसदों की संपत्ति पर है। लोग यह जानना चाहते हैं उनके राज्य का सबसे अमीर और सबसे गरीबा सांसद कौन है। ऐसे में हम लेकर आए हैं rajasthan के सभी 25 सांसदों की संपत्तियों का ब्यौरा, जिसमें आप यह जान सकेंगे कि rajasthan का सबसे अमीर और सबसे गरीब सांसद कौन है। rajasthan के केवल तीन सांसद लखपति, बाकी सब करोड़पति हैं। पीपी चौधरी चालीस करोड़ इकहत्तर लाख छिहत्तर हजार छह सौ इकसठ रुपए की औसत संपत्ति पाली से भाजपा के टिकट पर जीते हैं। दुष्यंत सिंह अड़तीस करोड़ तिरानवे लाख आठ हजार पाँच सौ चालीस रुपए झालावाड़ से भाजपा के टिकट पर जीते हैं। राव राजेंद्र सिंह उनतीस करोड़ तैंतीस लाख बावन हजार नौ सौ बानवे रुपए जयपुर ग्रामीण से भाजपा के टिकट पर विजयी। हरीश चंद्र मीणा तेईस शून्य सात चौरानवे सात सौ अस्सी रुपए टोंक से कांग्रेस के टिकट पर चुनाव जीते। गजेंद्र सिंह शेखावत उन्नीस करोड़ तीस लाख सत्ताईस हजार छह सौ अट्ठावन रुपए जोधपुर से भाजपा के टिकट पर जीते। उम्मेदाराम बेनीवाल उन्नीस सत्ताईस पैंसठ नौ सौ उनहत्तर रुपए बाड़मेर से कांग्रेस के टिकट पर जीते। बृजेंद्र ओला सोलह करोड़ दो लाख चौरासी हजार रुपए झुंझुनू से कांग्रेस के टिकट पर जीते। कुलदीप इंदौरा तेरह करोड़ इकहत्तर लाख नवासी हजार एक सौ बारह रुपए गंगानगर से कांग्रेस के टिकट पर जीते। मुरारी लाल मीणा तेरह करोड़ सत्तावन लाख चौदह हजार दस रुपए दौसा से कांग्रेस के टिकट पर जीते। भागीरथ चौधरी तेरह करोड़ अड़तीस लाख ग्यारह हजार पाँच सौ पचपन रुपए अजमेर से भाजपा के टिकट पर जीते। ओम बिरला दस करोड़ बासठ लाख छह हजार छह सौ पैंतालीस रुपए कोटा से भाजपा के टिकट पर चुनाव जीते हैं। दामोदर अग्रवाल सात करोड़ तेरह लाख बानवे हजार चार सौ पंद्रह रुपए भीलवाड़ा से भाजपा के टिकट पर जीते। राहुल कस्वां पाँच करोड़ तैंतीस लाख बाईस हजार नौ सौ नवासी रुपए चुरू से कांग्रेस के टिकट पर चुनाव जीते। सीपी जोशी चार करोड़ नौ लाख तिहत्तर हजार तीन सौ चार रुपए चित्तौड़गढ़ से भाजपा के टिकट पर चुनाव जीते। अर्जुन राम मेघवाल तीन करोड़ छिहत्तर लाख चौवन हजार आठ सौ तिरसठ रुपए बीकानेर से भाजपा के टिकट पर चुनाव जीते। भजनलाल जाटव तीन करोड़ बत्तीस लाख बयासी हजार एक सौ चौरासी रुपए करौली धौलपुर से कांग्रेस के टिकट पर जीते।
मन्नालाल रावत दो करोड़ इकहत्तर लाख पच्चीस हजार दो सौ छह रुपये उदयपुर से भाजपा के टिकट पर चुनाव जीते। मंजू शर्मा दो छत्तीस लाख इकसठ हजार आठ सौ तैंतालीस रुपये जयपुर से भाजपा के टिकट पर चुनाव जीते। भूपेंद्र यादव दो करोड़ बत्तीस लाख छत्तीस हजार सैंतीस रुपये अलवर से भाजपा के टिकट पर चुनाव जीते। लुम्बाराम चौधरी एक करोड़ पचानवे लाख सत्तासी हजार चार सौ छियालीस रुपये जालौर सिरोही से भाजपा के टिकट पर चुनाव जीते। राजकुमार रोत एक करोड़ इकहत्तर लाख इकतीस हजार छह सौ उनासी रुपये बांसवाड़ा से भारत आदिवासी पार्टी के टिकट पर जीते। महिला सिंह मेवाड़ एक करोड़ तेरह लाख छिहत्तर हजार रुपये राजसमंद से भाजपा के टिकट पर चुनाव जीती। हनुमान बेनीवाल इक्यासी लाख दस हजार सात सौ साठ रुपये नागौर से आरएलपी के टिकट पर जीते। अमराराम चालीस लाख पचास हजार एक सौ नौ रुपये सीकर से लेफ्ट के टिकट पर चुनाव जीते। संजना जाटव तेईस लाख दस हजार एक सौ तिरानवे रुपये भरतपुर से कांग्रेस के टिकट पर चुनाव जीते। इन नेताओं ने आखिर इतनी संपत्ति कैसे बना ली ये तो सबको पता है, लेकिन ये नेता जीत बाद जनता का ही पैसा अपने पर्सनल कामकाज में खर्च करते हैं। वही राजनीति में चुनाव लड़ने की बात करें तो देखा जा सकता है, बिना पैसे कोई कुछ नहीं कर सकता है। हर जगह पैसे से काम होता है और यही नेता भ्रष्टाचार खत्म करने की बात करते हैं, लेकिन सबसे ज्यादा भी यही भ्रष्टाचार करते हैं, वरना मेहनत की कमाई से एक आदमी की पूरी जिंदगी में एक मकान नहीं बनता। और ये नेता एक बार सांसद या विधायक बन जाए तो करोड़ों के मालिक हो जाते हैं।